नमस्कार, आज है 30 अक्टूबर और यह है अमेरिका लाइव। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। अमेरिकी विदेश मंत्री हिलरी क्लिंटन पाकिस्तान में यात्रा के दूसरे दिन मिली छात्रों, अधिकारियों और धार्मिक नेताओं से। भारत और चीन के संबंधों पर डालेंगे विशेष नजर, बात करेंगे विशेषज्ञों से। और अमेरिका भर में शनिवार को मनाया जाएगा हैलोवीन का त्योहार, लोग डरावने मुखौटे लगाकर पहुंचेंगे सड़कों पर। वॉशिंगटन डीसी से मैं हूं वॉइस ऑफ अमेरिका का अमित श्रीवास्तव। अब खबरें विस्तार से। लाहौर में विश्वविद्यालय छात्रों से बात करते हुए अमेरिकी विदेश मंत्री ने उग्रवादियों के खिलाफ पाकिस्तान की लड़ाई में उनका सहयोग मांगा। क्लिंटन तीन दिन की यात्रा पर पाकिस्तान में है।
हिलरी क्लिंटन ने छात्रों से कहा कि उग्रवादी पाकिस्तान को अस्थिर करना चाहते हैं और उनके खिलाफ लड़ाई में जीत जरूरी है, क्योंकि ये सबके लिए खतरा है। क्लिंटन ने यह भी कहा कि उनके लिए यकीन करना मुश्किल है कि पाकिस्तान सरकार को मालूम नहीं कि अलकायदा के नेता कहाँ हैं और अगर सरकार चाहती तो उन्हें पकड़ क्यों नहीं सकती।
The terrorists are a small but deadly group who must be defeated because otherwise they put so much of what has been worked for for so many years at risk.
आतंकवादियों का छोटा पर घातक समूह है जिनको हराना होगा क्योंकि वे सब कुछ जोखिम में डालते हैं। लेकिन मुझे पाकिस्तान की सेना और लोकतांत्रिक ढंग से निर्वाचित सरकार पर पूरा भरोसा है।
But I have no doubt that given the courageous efforts of the Pakistan military and the commitment of the democratically elected government, that you will be successful.
आतंकवाद के खिलाफ उन्हें सफलता जरूर हासिल होगी।
Clinton से पाकिस्तान और अमेरिका के बीच भरोसे की कमी पर सवाल पूछे गए, जिसके जवाब में क्लिंटन ने कहा कि दोनों देशों के बीच एक नया रिश्ता बन रहा है।
This is not your fight. These extremists are
विदेश मंत्री ने पाकिस्तान के लिए नई आर्थिक सहायता की घोषणा भी की। कानून लागू करने और सीमा सुरक्षा में सुधार लाने के लिए 103 मिलियन डॉलर, छप्पन मिलियन डॉलर तालिबान विरोधी कार्रवाई से विस्थापित पाकिस्तानियों के लिए और 45 मिलियन डॉलर उच्च शिक्षा के विस्तार के लिए। Shonali Sen, Voice of America.
और अब बात भारत चीन संबंधों की। कभी दलाई लामा की अरुणाचल प्रदेश यात्रा को लेकर तो कभी कश्मीरियों को अलग कागज पर वीजा दिए जाने पर, कभी पाक अधिकृत कश्मीर में चीन के निर्माण कार्यक्रम को लेकर तो कभी भारत चीन सीमा को लेकर। पिछले कई दिनों से भारत और चीन के संबंधों में तनाव की स्थिति बरकरार है। पिछले दिनों भारत और चीन के प्रधानमंत्री थाईलैंड में मिले तो लगा कि शायद राजनीतिक स्तर पर बात अभी उतनी खराब नहीं हुई है। आइए देखते हैं कि दक्षिण एशिया और चीन के संबंधों पर नजर रखने वाले विशेषज्ञ आखिर क्या सोचते हैं दोनों देशों के भविष्य को लेकर। भारत और चीन के बीच तनाव के कारणों को समझने के लिए हमने बात की दक्षिण एशिया जानकार प्रोफेसर सुखदेव मुनि और चीन मामलों के विशेषज्ञ चेंग ली से। सुखदेव मुनि मानते हैं कि समस्या तब शुरू हुई जब सभी को अचानक लगा कि चीन की सैन्य शक्ति बढ़ गई है।
मिलिटरीली चीन धीरे धीरे आगे बढ़ा है और सडनली हम लोग सभी सिर्फ भारत ही नहीं, अमेरिका भी और सभी देश ये एहसास उनको होने लगा है कि इसकी शक्ति तो बहुत बढ़ गई।
And uh, but of course, there's an issue about water, uh, particularly potentially related with Tibet region, and it could be quite sensitive for the future development of both countries.
Tibet के पानी को लेकर समस्या है और भविष्य में दोनों देशों के विकास को लेकर ये काफ़ी संवेदनशील हो सकता है। Bharat को चिंता है कि अगर चीन इस पानी पर नियंत्रण करता है तो भारत के लिए बड़ी मुश्किल पैदा कर सकता है।
India probably worried that if China control that.
कश्मीर के लोगों को उन्होंने अलग से वीज़ा देना शुरू कर दिया, ये बताने के लिए कि हम इसको भारतीय मानते ही नहीं। और दूसरा, कुछ नक्शे उन्होंने दिखाए हैं जिसमें कश्मीर को भारत से अलग थलग दिखाया गया है। और तीसरा, जो पाकिस्तान के हक वाला कश्मीर का हिस्सा है जिसमें पाकिस्तान बैठा हुआ है, उसमें चीनियों ने प्रोजेक्ट शुरू कर दिए हैं, डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट शुरू किए हैं।
दोनों देशों में तनावों का एक कारण भारत और अमेरिका के बीच बढ़ती नजदीकियाँ भी हैं। प्रोफेसर मुनि कहते हैं कि चीन की सेना भारत अमेरिका संबंधों से परेशान है।
कि अगर सैनिक दृष्टिकोण से भारत को और अधिक मजबूत अमेरिका करेगा तो वो आने वाले वक्त में उनके लिए ठीक नहीं है। और इसीलिए कुछ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि एक मौका आ गया है कि अभी दोबारा लड़ाई लड़के भारत को और 10 साल पीछे धकेल दो।
Of course, that China is worried that India will uh, uh, kind of have some type of alliance, you know, with United.
चीन को चिंता है कि भारत America के साथ मिलकर चीन के दबदबे को रोक सकता है। अब सवाल यह है कि आखिर भविष्य क्या है, दोनों देश करें तो क्या करें?
नहीं, भारत को कुछ नहीं करना है, भारत को अपने अपने क्लेम्स को एसर्ट करना चाहिए और जो किया जा रहा है।
Well, I think that uh, the Indian uh, he,
मैं समझता हूँ कि भारत को और लोग चीन भेजना चाहिए, चीन को पढ़ने और समझने के लिए। इसी तरह चीन से भी लोग भारत आने चाहिए। भारत और चीन दोनों के संबंध अमेरिका के साथ तो अच्छे हैं, लेकिन भारत और चीन के बीच जो संबंध है उन्हें लेकर अमेरिका क्या सोचता है ये जानने की जरूरत है। इस बारे में बात करने के लिए दक्षिण एशिया में सुरक्षा मामलों के विशेषज्ञ राजा कार्तिकेय आज हमारे साथ स्टूडियो में। राजा, स्वागत है आपका स्टूडियो में।
धन्यवाद।
राजा, भारत और चीन के बीच में जो चल रहा है अभी थोड़ा तनाव है पिछले दिनों से, इसको लेकर अमेरिका क्या कोई राय रखता है अपनी, कैसे देखता है मतलब पूरे मामले को? ये
देखिए, कोल्ड वॉर के ज़माने में अमेरिका एक अहम हिस्सा था भारत का और चीन के बीच में तनाव के मामले में। बल्कि जो पहले पहले दिनों में अगर पचासवीं के दशक में जो आप देखते हैं तो चीन समझता था कि सी आई ए भारत को बेस बना के तिब्बत में कोवर्ट ऑपरेशंस कर रहे हैं और ये एक रीज़न था जिसके जिसकी वजह से चाइना में इंडिया के खिलाफ काफ़ी हॉस्टिलिटी बढ़ गया था माओ से टंग के दौरान। लेकिन अब अगर आप देखेंगे, चीन ऐसे एलिगेशंस, लेकिन अब अगर आप देखते हैं 2006 से जो है ज़रूर चीन देखने लगा जब से कि भारत और इंडिया क्लोज आने लगे हैं, खासकर बुश प्रशासन के वक्त, तो उसमें काफ़ी चिंता जाहिर की कि कहीं ये चीन के ख़िलाफ़ कोई नई साजिश कहिए या फिर नई एक्सिस बनाने की कोशिश तो नहीं है।
चीन ऐसे एलिगेशंस लगाता था।
तो मुश्किल ये है कि तनाव की जो एक ख़ास वजह है वो तिब्बत को लेके है और तिब्बत के मामले में अगर अमेरिका कुछ भी कहता है तो वो अमेरिका और चीन के जो संबंध हैं उन्हें बहुत बुरी तरह से जो है उस, उसका प्रभाव रहेगा उसके उनके ऊपर।
बहुत बहुत धन्यवाद राजा स्टूडियो में आने के लिए। राजा कार्तिकेय के साथ हमारी पूरी बातचीत आप हमारी वेबसाइट www.voasamachar.com पर भी देख सकते हैं। और अब चलते चलते नजर डालते हैं अमेरिका के हैलोवीन त्योहार पर। अमेरिका भर में हर साल 31 अक्टूबर को लोग अपने पसंदीदा चरित्र या खासकर डरावने मुखौटे लगाकर और किसी भूत प्रेत जैसी वेशभूषा पहनकर घरों से निकलते हैं और अचानक किसी के सामने आकर उसे हैरत में डाल देते हैं। पर ऐसा नहीं कि सिर्फ बच्चे ही इसमें भाग लेते हों, बड़े भी उसी जोश से इस त्योहार में ढल जाते हैं। अमेरिका लाइव आप हमारी वेबसाइट www.voasamachar.com पर भी देख सकते हैं। अमेरिका लाइव के बारे में अपनी राय हमें America live at voanews.com पर भेजना ना भूलें। अमेरिका की बड़ी खबरों के साथ सोमवार को फिर मिलेंगे। नमस्कार।